नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल जीके से JOB तक में। आप ये जो मानचित्र देख रहे हैं राजस्थान का, यह मानचित्र 1 नवंबर 1956 का है, जब राजस्थान का एकीकरण कंप्लीट हुआ था उस समय का। इस समय राजस्थान के जो ज़िले थे केवल 26 ज़िले थे। इसके बाद 26 से 33 ज़िले कैसे हुए या कब कब हुए, उनके बारे में अपने मानचित्र से इस वीडियो में आसानी से समझेंगे और साथ ही इनसे संबंधित जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी अपने इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं राजस्थान का जो सत्ताईसवां जिला बना वो धौलपुर जिला बना था भरतपुर जिले से अलग होकर। कब बना था? 15 अप्रैल 1982 को धौलपुर राजस्थान का सत्ताईसवां जिला बना भरतपुर जिले से अलग होकर। वीडियो के अंत में जो अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, इससे दोस्तों आपको अंदाजा हो जाएगा कि एग्जामिनर है जो किस तरीके के प्रश्न पूछ रहा है इनसे संबंधित। अगला जो 28वां जिला राजस्थान का बना था वो बारां जिला बना था 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को, और इसके साथ ही दो अन्य जिले उनतीसवां और तीसवां जिला भी 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को बने थे। बारां जिला दोस्तों कोटा जिले से अलग होकर एक नया जिला बनाया गया था 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। इसके बाद जो अगला जिला है 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को बना था वो जयपुर से अलग होकर दौसा जिला बनाया गया था। उनतीसवां जिला 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को जयपुर से अलग कर दौसा जिला बनाया गया था। और अंतिम जो इस दिन तीसरा जिला बना था वो उदयपुर से अलग होकर राजसमंद जिला बना था। तीसवां जिला 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। अब आप इसे आसानी से याद रख सकते हैं कि राजसमंद, बारां और जो दौसा जिला है ये तीनों का जो स्थापना दिवस है कब है? 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को है। किस किस से अलग होकर बने थे ये? कोटा बारां जिले से, जयपुर दौसा जिले से और उदयपुर राजसमंद जिले से अलग होकर जिले बने थे 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। अब बात करते हैं दोस्तों राजस्थान के 31वें जिले हनुमानगढ़ जिले की। यह जिला श्रीगंगानगर जिले से अलग कर बनाया गया था और इसका जो स्थापना दिवस है 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे है, यानी कि 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हनुमानगढ़ जिला गंगानगर जिले से अलग कर बनाया गया और राजस्थान का 31वां जिला बना था। इसके बाद 32वां जिला है अपना करौली। इसे सवाई माधोपुर से अलग कर 19 जुलाई उन्नीस को बनाया गया था। 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को करौली जिले को सवाई माधोपुर जिले से अलग कर बनाया गया था। दोस्तों, अगर आपको इसके कलर्ड PDF Notes चाहिए इसी तरीके से डिजिटल मैप के साथ, तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं 8619845353 पर। आपको जो भी कलर्ड PDF Notes हैं वो आपके व्हाट्सअप नंबर पर ही भेजे जाएंगे। इसके लिए आपको अलग से किसी ग्रुप में नहीं जोड़ा जाएगा। तो बत्तीसवां जिला अपना दोस्तों कौन सा बना था? करौली जिला बना था 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को। अब बात करते हैं राजस्थान के अब तक बने अंतिम जिले की, प्रतापगढ़ की। प्रतापगढ़ कब बना था? 26 जनवरी 2008 को बना था। और किन जिलों से अलग होकर बना था? उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और बांसवाड़ा, यानी कि इन तीनों जिलों का जो क्षेत्र है उसे मिलाकर एक नया जिला गठित किया गया प्रतापगढ़ जिला 26 जनवरी 2008 को। परंतु जो इसका कार्यकाल या कार्यभार प्रारंभ हुआ था वो 1 जनवरी 2008 से प्रारंभ हुआ था। बाकी तो सभी दोस्तों जो जिले हैं किसी एक जिले से उसका क्षेत्र काटकर नया जिला बनाया गया, परंतु प्रतापगढ़ ही एक ऐसा जिला है जिसे क्या है तीन जिलों से काटकर बनाया गया था। एक बार फिर से दोस्तों अपने देख लेते हैं कि जैसे आपको मैप में दिख रहा है यहाँ प्रतापगढ़ जिला नहीं है, तो उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और बांसवाड़ा इन तीनों जिलों का कुछ क्षेत्र लिया गया, उससे क्या है नया जिला बनाया गया प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ राजस्थान का तैंतीसवां जिला बना 26 जनवरी 2008 को। कार्यभार इसका प्रारंभ हुआ था 1 अप्रैल 2008 को। अब इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों जो आप अच्छे से याद रखना, एक तो तैंतीसवां जिला राजस्थान का प्रतापगढ़ कब बना था, किन किन जिलों के क्षेत्र को मिलाकर प्रतापगढ़ को तैंतीसवां जिला बनाया गया था, और दूसरा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है राजस्थान का सत्ताईसवां जिला। परीक्षा में अक्सर इसे पूछा ही जाता है धौलपुर को, तो आप इसे भी अच्छे से याद रखना। याद सभी रखने हैं परंतु इसे थोड़ा सा अच्छे से रिवाइज करके इनकी डेट तक आपको फिक्स याद होनी चाहिए। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इनसे संबंधित प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके बारे में। सबसे पहले है, निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रतापगढ़ को राजस्थान का तैंतीसवां जिला घोषित किया गया? तो अपने से केवल वर्ष पूछा है, कब घोषित किया गया? 2008 को प्रतापगढ़ को तैंतीसवां जिला घोषित किया गया था। यह प्रश्न आप देख सकते हैं राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में अभी 2020 में आया था। अगर फिक्स डेट पूछें तो कब हुआ था? 26 जनवरी 2008 को, और कार्यभार इसका जो प्रारंभ हुआ था 1 अप्रैल 2008 को तैंतीसवें जिले प्रतापगढ़ का कार्यभार प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, गंगानगर से हनुमानगढ़ जिले का गठन कब हुआ था? तो अपने अभी पढ़ा है कब हुआ था, इसका सही आंसर होगा 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को हनुमानगढ़ जिले का गठन हुआ था गंगानगर जिले से अलग होकर। अगला प्रश्न है, दौसा कब नए जिले के रूप में अस्तित्व में आया? तो इसमें अपने से ईयर पूछा है तो उन्नीस सौ इक्यानवे में दौसा जिला अस्तित्व में आया था। अगर फिक्स डेट की बात हो तो 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को दौसा जिला अस्तित्व में आया था और इसी दिन इसके साथ साथ बारां जिला और राजसमंद जिला, ये दोनों जिले भी राजस्थान के अस्तित्व में और आए थे। तीन जिले हो गए कौन कौन से? बारां, दौसा और राजसमंद। इन तीनों की एक ही स्थापना दिवस है, 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में करौली जिले का गठन कब हुआ था? तो करौली जिले का गठन दोस्तों अभी ये जो पटवार परीक्षा हुई है 2021 में, उसमें यह प्रश्न पूछा गया था। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, इसे आप अच्छे से रिवाइज कीजिएगा, याद कीजिएगा। अगर PDF Notes चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप भी जरूर कीजिएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को करौली जिले का गठन हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, सत्ताईसवें जिले के रूप में गठित धौलपुर का क्षेत्र पूर्व में किस जिले या जिलों का भाग था? यानी कि धौलपुर को किस जिले से अलग कर या किस जिलों से अलग कर एक नया जिला बनाया गया था? तो अपने को याद है कि प्रतापगढ़ ही एक ऐसा जिला है जिसे तीन जिलों का क्षेत्र या भाग लेकर एक नया जिला बनाया गया था। बाकी जो सभी जिले हैं वो केवल किसी एक जिले से अलग होते हैं। तो भरतपुर सवाई माधोपुर नहीं हो सकता क्योंकि ये दो जिले हैं, दूसरा ऑप्शन भी नहीं हो सकता और चौथा ऑप्शन भी नहीं हो सकता। अब बचा अपने पास भरतपुर केवल, तो अपने इसे ही सही करेंगे क्योंकि अपने को पता है कि राजस्थान के सभी जिले किसी एक जिले के क्षेत्र में से बनाए गए हैं सिवाय प्रतापगढ़ के। तो अपना सही आंसर कौन सा होगा? भरतपुर जिला। आगे बात करते हैं दोस्तों, राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कौन सा बनाया गया था? तो सत्ताईसवां जिला बनाया गया था धौलपुर जिला। यह प्रश्न बहुत बार परीक्षाओं में रिपीट हुआ है। अब आगे है जो अपना अंतिम प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के नवगठित तैंतीसवें जिले प्रतापगढ़ का गठन किन किन जिलों के क्षेत्र को मिलाकर किया गया था? तो अब आपने मानचित्र से इसे आसानी से समझा है, तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, बांसवाड़ा, उदयपुर और चित्तौड़गढ़ के क्षेत्रों को मिलाकर प्रतापगढ़ जिले का गठन किया गया था। दोस्तों अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।